नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shrawan Kurmavanshi और आप देख रहे हो Skyil. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि उस सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए जब आपका पार्टनर आपके साथ खुश नहीं है। आप एक ऐसे रिलेशनशिप में फंस जाते हो जहां तो आप उस इंसान के साथ भी खुश नहीं हो, लेकिन जब बात आती है अलग होने की, जब बात आती है मूव ऑन करने की, तब भी हम उस इंसान के बिना मूव ऑन नहीं कर पाते, तब भी हम उस इंसान के बिना नहीं रह पाते। इस सिचुएशन में नॉर्मली यही चीज़ होती है, ना तो हम उस इंसान के साथ खुश होते हैं ना उस इंसान के बिना खुश होते हैं। तो इस सिचुएशन में हमें क्या डिसीजन लेना चाहिए जो हमारे लिए बेस्ट है और सिचुएशन के अकॉर्डिंग वो डिसीजन गलत ना हो। गाइस, सबसे पहले एक चीज़ समझ लो, अगर आप उस इंसान के साथ रहना चाहते हो, मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप एकदम से डिसीजन ले लो अलग होने का, हो सकता है ये डिसीजन गलत भी हो। मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि आपको उनके साथ रहना है, मैं आपको सिर्फ इतना समझाना चाहता हूँ कि पहले आप ये समझो कि एग्जैक्टली वो इंसान क्या चाहता है, क्योंकि किसी से अलग होना आसान नहीं होता और इस केस में, इस सिचुएशन में किसी के साथ रहना भी आसान नहीं होता। इसीलिए आप सोच समझ कर डिसीजन लो। आप मूव ऑन करने के बारे में अगर सोचते हो तो वो भी एक गलत डिसीजन नहीं है, लेकिन उसके पहले आपको कुछ चीज़ें ट्राई करनी चाहिए, एक साइलेंट वे में एफर्ट्स डालने चाहिए ताकि आपको एग्जैक्टली पता चले क्या उस इंसान के साथ रहना सही है या फिर उस इंसान से दूर होना सही है। नॉर्मली आपको मैं एक बात बताता हूँ, क्या होता है इस केस में, इस सिचुएशन में हम उस इंसान को ज़रूरत से ज़्यादा वैल्यू देते हैं, उस इंसान के सामने अपनी सारी रिस्पेक्ट को ख़त्म कर देते हैं। हम ये कोशिश करते हैं कि वो इंसान हमसे बात करे, हम ये कोशिश करते हैं कि वो इंसान हमारे साथ खुश रहे। लेकिन आपको ज़िंदगी में एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, I am not talking about कि आपको सिर्फ ये बात ये सिचुएशन में ही याद रखनी है, क्योंकि लाइफ में ऐसे मोमेंट्स बार बार आएंगे जब लोग आपको काफ़ी लाइटली लेने लगेंगे, आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेंगे। तो अगर आप उस इंसान की रिस्पेक्ट कर भी रहे हो, मैं डिसरिस्पेक्ट करने नहीं बोल रहा हूँ, अगर आप उस इंसान की रिस्पेक्ट कर भी रहे हो तो ज़रूरत से ज़्यादा मत करो। अगर आप खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट को ख़त्म कर रहे हो तो भी एक हद तक, क्योंकि अगर आप हद से ज़्यादा खुद की रिस्पेक्ट को गवा दोगे उस इंसान के सामने, तो फिर उस इंसान के साथ भी रहने का कोई मतलब नहीं है। वो इंसान ज़िंदगी में कभी आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेगा। इसलिए आपको एक चीज़ को हमेशा समझना है, अगर आप उस इंसान के साथ हो भी, अगर सिचुएशन बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है तो उस सिचुएशन में उस इंसान को भगवान मत बनाओ। उस इंसान को ये मत बताओ कि जो भी हो रहा है उस इंसान के कंट्रोल में है, क्योंकि इस केस में क्या होगा, वो इंसान जब चाहे तब आपसे बात करेगा, जब चाहे तब आपको खुश करेगा। उस इंसान को ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ेगा आपके बिहेवियर से, उस इंसान को ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आपको कितनी तकलीफ़ हो रही है। उस इंसान को इतनी रिस्पेक्ट भी मत दो कि वो खुद को भगवान समझने लगे। वो ये समझने लगे कि जो भी सिचुएशन चल रही है उस सिचुएशन को वो कंट्रोल कर सकते हैं।
अगर वो आपके लाइफ में आना ही नहीं चाहते हैं, आपके लाइफ से कम्प्लीटली बाहर निकल गए हैं एंड आपने सारे एफर्ट्स डाले हैं, आपने उस इंसान से अच्छे से बात की, आप उस इंसान के साथ रहना चाहते थे, आपने हर बार शो किया कि वो इंसान आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन किसी को रोकने का या फिर किसी के साथ रहने के लिए भी हम एफर्ट्स डाल सकते हैं, लेकिन एक लिमिट तक। अगर वो इंसान कम्प्लीटली आपके लाइफ से चले गया है तो फिर आप मूव ऑन करने पे फोकस करो। मूव ऑन करने की जर्नी टफ हो गया है, नो, लेकिन आप अपने माइंड में ये सवाल लेकर चलो कि मूव ऑन कैसे करना है। आप ये मत सोचो कि उस इंसान के बिना रहना इम्पॉसिबल है, लेकिन स्टिल आप उस इंसान के कांटेक्ट में हो। It means कि आप कांटेक्ट में हो, आप एक रिलेशनशिप में हो, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है। तो फिर कोई भी एक बड़ा डिसीजन लेने से पहले सिचुएशन को समझने की कोशिश करो, क्योंकि वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। सिचुएशन आपके कंट्रोल में नहीं है, ऑल राइट, सिचुएशन को थोड़ी स्पेस दो, उस इंसान को थोड़ी स्पेस दो। ये समझने की कोशिश करो कि वो इंसान क्या चाहता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Hope guys you understand what I want to say. अगर आप पर्सनली मुझसे फ़ोन कॉल पर बात करना चाहते हो तो आप पेड कंसल्टेशन के लिए मुझे इंस्टाग्राम पर या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। इसी तरह के और भी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।